अस्मा सर्वेशु खालेशु मामरुस्मर युद्यचर माम अर्पित मनो बुद्धि मामे वैश्य संशयं कस्मात सर्वेशु कालेशु इसलिए हर समय माम अनुस्मर्च युद्यचर मुझको स्मरण कर और युद्ध कर असंशम माई अर्पित मनो बुद्धि माम एव एश्य सी मेरे को ही पालेगा कस्मात सर्वेशु कालेशु माम अनुस्मर्च युद्यचर असंशम माई अर्पित मनो बुद्धि माम एव एश्य सी भावात इसलिए हर समय उचते उच हीरों में मुझ शिव ज्योती को स्मरण कर और विकारों की माया से अहिंसक युद्ध कर निस संदेह मेरे में अर्पित हुई मन बुद्धि वाला तू इस राज्योग से मेरे राजाई भाव को ही पालेगा फुटनोट लक्षे साक्षात इश्वर द्वारा सिखाए राज्योग अर्थात बुद्धियोग से ही कलियोग के अंत तक स्वाधीन राजाओं की राजाई चली है अन्य था कोई भी विधर्मी धर्म पिताओं ने राजाई का ज्यान नहीं दिया सबने आधीन ही बनाया है आत्माओं में जो परम पार्ट धरी आत्मा है हीरो पार्ट धरी आत्मा है उसे हीरो पार्ट धरी आत्मा में वो परम पिताशेव प्रवेश करते हैं जब प्रवेश करते हैं तब पता चलता है कि ये है परम आत्मा उससे पहले कोई उसको जानता नहीं है कि आत्माओं के बीच में जो जनमण के चक्र में आने वाली आत्मा हैं, उनके बीच में हीरो पार्ट धारी आत्मा कौन सी है। वो जब प्रवेश करता है तो पता चलता है ये परमात्म है, परेते परे स्टेज का पार्ट बजाने वाली है। उसको कहते भी है भगवान, भगर अर्थात भागिवन। उससे ज़्यादा भागिशाली रथ हो और कोई होता नहीं। है तो एक ही, अनेक नहीं है। एक को ही याद करना है। तो ये जो मा भारी मा भार लडाई जो लगी थी न। उस्वे बच्ची कोई बो लडाई वो तो लडाई लगती है उन लोहों की। जैसे तो बंदूकों की तलवारों की लडाई लगती है। और तुम बच्चों के तो यह कोई हिंसक लड़ाई थोड़े ही है, नहीं, यह हिंसक लड़ाई तो उनकी है, जो दिखलाते हैं, कि यादोर, कोरो, यह पांडो, और यह यवन, उनकी लड़ाई दिखाए देते हैं, और तुम तो देखो, उठते, बैठते, चलते, फिरते, जैसे की लड़ाई के मैदान में, आप अनों को समझते हो, कि हमारा तो माया का युद्ध है, कि विकारों की लड़ाई है, और माया सी युद्ध है, याद करते करते लड़ाई लड़ाई, शिवाले और वैस्याले में क्या फर्क होता है, शिवाले में अब बेविचारी होते हैं, क्यों, देर सारे देवी देवताओं के पूजा नहीं करते हैं, शिवाले में पूजा नहीं होते हैं, शिवाले में लगे हुए, जड़े हुए, मूर्थियां रखी होते हैं, उनके पूजा नहीं करते हैं, हाँ, वो शिवाले इस बात की यादगार है, कि शक्यूगत रेता में अब बीचार होता है, वो अब बीचार की स्थापना, शिवाले की यादगार है, क्या यादगार है, कि सब का मुख एक बाप की हो रहे हैं, मुख एक बाप की हो रहे हैं, मन बुद्धी, एक बाप में लगी हुई है, जब मन बुद्धी ही एक बाप में लग जाएगी, तो और कर्मिंद्रियां दूसरी और नहीं जा सकते हैं, तो बाप ऐसी नालिज देते हैं, जिससे एक की चन के लिए तुम चक्रवती राजा बनते हैं, भारत जैसा उंचा कोई थाई नहीं, तो कैसे राजा आहिग बाईए कोई नहीं जानते, कोई नहीं जानते, अरे ब्रह्मा कुमार कुमारी तो जानते होंगे, जानते हैं कि नहीं जानते हैं? जानते हैं? तो अंदर से पूछो, द्रस्ति, व्रक्ति, क्रति, करमेंद्रियों का बिविचार अंदर से निकाल फेका है? या रोज अटेक करता रहता है? किसलिए बोला? जिस समय ये बाणी चलाए गई, उस समय तो बेसिकली भी नहीं जानते थे, क्या? कि बादशाही देवताओं ने कैसे गवाई? कैसे गवाई का क्या उत्तर निकला? विविचारी बने? तो राजाई गवाई थी? ज्यानमार की जीता से तो राजयोग की उपलब्दी होती है. राजयोग, सहज राजयोग का ग्वाई ज्यान मिलता है. सहज-्एयोक का ज्ञान मिलता है इसका रिजम्टि भी आता है राज रहा हुआ है रहसे भरा हुआ है तो किसे बात को रहसे है राजाई प्राक्त करने करम एक भगवानी है जो इसर्ष्टी पारल करके राजाई इस्थापन करता है जा राजाई की पढ़ाई पढ़ाता है और दुनिया में कोई धर्म पिता नहीं है जो राजा बनाता हो राजा मने सतंत तो क्या बनाते हैं दूसरी धर्म पिता हैं पराधिन बनाते हैं क्या अपने आधीन बनाएंगे प्रकृतिके आधीन बनाएंगे लेकिन स्वाधीन राजा कोई नहीं बनाता इसलिए आज क्या देखने उन दुनिया में आता है आज दुनिया में यही देखने में आता है भी खास तरके 100-200 बर्स के अंदर जबकि दुनिया अंतिम छोड़ पर है तो राजाओं का शासन चल रहा है या प्रजा का शासन चल रहा है जादातर देशों में प्रजात अंतर रहा है इसलिए भगवान बाप बताते हैं कि प्रजा के ऊपर यह प्रजा का शासन है बेकाइदे रहाची क्या क्योंकि स्थापन करने वाला एक नहीं है तो राजा कैसे एक राजा ही चल पाएगा एक राजा का शासन चलेगा या देरों का शासन चलेगा प्रजात अंतर में देरों को शासन चल पड़ा झाल झाल